चुनाव करने को लेकर शायद आप प्रोफेशनल और दूसरी तरह के चुनावों के बात कर रहे हैं, है न? क्या आपका यही मतलब है? देखे, इसे देखने के अलग-अलग तरीके हैं, आज दुर्भागिस से मैं उन्होंने मुझसे पूछा, अभी तक आप जितने भी युनिवर्सिटीज में गए हैं, क्या आपको वैसे सवाल मिले जो आप चाहते थे? मैं किसी खास तरह के सवाल नहीं चाहता था, लेकिन मैं हर तरह के सवाल चाहता था। लेकिन मैंने देखा कि बहुत कम सवाल पूछे गए, जिनका संबंध दुनिया से, मानवता से, इस धर्ती पर मौझूद जीवन से, देश से हो, इस तरह के सवाल बहुत कम आए, बहुत छोटा प्रतिश्रत। बाकी सब व्यक्तिगर्ट चीजों के बारे में थे, मैं ये नहीं कहरा कि ये महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन मैं हैरान हूँ कि नव्युवक्त, देश और दुनिया की ज्यादा बड़ी स्थितियों के बारे में नहीं सोच रहे हैं। ये कहने के बाद, देखिए, अपने जीवन को जीने के दो तरीके हैं, या तो मैं वो करना चाहता हूँ, जो मैं करना चाहता हूँ, मगर आपको समझना होगा कि जो आप करना चाहते हैं, वो सिर्फ एक विचार है जो आपने पैदा किया, और वो आपका भी नहीं है, उसे आपने अपने आसपास से उठाया है हाँ कुछ रुजान हो सकते हैं तो जो लोग मुझसे पूछते हैं किसी न्यूस चैनल ने मुझसे पूछा सद्गुरू क्या आप इस बार चुनाव में खड़े हो रहे हैं 2019 क्या आप चुनाव में खड़े हो रहे हैं मैंने का, मेरा ऐसा कोई रादा नहीं है. ठीक है, क्या आप अगले चुनाव में खड़े हो रहे हैं? मैंने का, नहीं. लेकिन क्यों? मैंने का, वो मेरी योगिता नहीं है. मुझे नहीं लगता कि मैं एक अच्छा राजनेता बन सकता हूँ. अगर मुझे लगता, तो मैं शायद उसके बारे में सोचता. तो एक चीज है रुजहान. क्या आपका किसी खास कारे के प्रति रुजहान है? क्या इसलिए आप उस दिशा में सोच रहे हैं? या आज धेर सारे लोग क्या करना है, इसका फैसला इस आधार पर करते हैं, क्यों नहीं उससे क्या मिलेगा? क्या मुझे इस तरह की जीवन शैली मिलेगी? क्या मुझे इस तरह की तंख्वा मिलेगी? क्या मैं इस तरह का पैसा और जीवन शैली कमा पाऊंगा? वो इसी के बारे में सोचते हैं. ये गलत तरीका है क्योंकि आपके पास सब कुछ होगा और अंत में आपके पास जीवन में कुछ भी नहीं होगा महत्वपून चीज ये है कि देखे अगर आप खुद को सबसे पहले आपको ये करना चाहिए आपको अपने जीवन में काम नहीं करने चाहिए अपनी बेचैनियों, अपनी निराशाओं, अपनी चिंताओं के आधार पर जब ये प्रशन आपके जीवन में एक गंभीर प्रशन बन जाता है तो आपको छुट्टी लेनी चाहिए कम से कम तीन से दस दिनों की जो इस पर निर्भर करता है कि आप कौन है कुछ लोगों को शायद तीन दिन लगें, किसी को शायद ज्यादा समय लगे मान लेते हैं अधिक्तम तीन से दस दिन की रेंज में और अपने साथियों से प्रभावित ना हो फोन को स्विच आफ कर दें अपने प्रोफेसरों से प्रभावित ना हो अपने माबाप से या सामाजिक दबाव से प्रभावित ना हो थोड़ा समय खुद के साथ बिताएं और देखें मैं आपसे एक सरल से सवाल पूछ रहा हूँ क्या आप एक कीमती जीवन है? आपका जीवन, क्या वो आपके लिए कीमती है? हलो अगर आपका दिल किसी चीज में नहीं है तो आप अपना सर्वश्रेष्ट नहीं करेंगे हाया ना? अगर आप अपना सर्वश्रेष्ट नहीं करते तो आपके साथ शांदार चीज़ें कैसी होंगी? देखें चाहे वो कला हो, संगीत हो, डिजाइन, बिजनेस खेल, आध्यात्मिक्ता या राजनीती हो कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो क्या है? अगर आप उसके प्रती पूरी तरह से समर्पित नहीं है जो आप कर रही हैं तो आप कभी अपने जीवन में कोई महत्वपून काम नहीं कर पाएंगे ये बात सौ प्रतिशत्त तय है आप शायद रोजी रोटी कमाल है लेकिन आप कुछ भी महत्वपून नहीं कर पाएंगे अगर आप किसी चीज के प्रती पूरी तरह से समर्पित नहीं है देखे अभी ऐसे कई उधारण है चूंकि उन्हें भारत रत्न दिया गया है इसलिए मैं उन्हें चुन रहा हूँ मान लीजे सचिन तंदुलकर यह आदमी गेंद को मारने के सिवाय और कुछ नहीं जानता उनका पूरा समर्पन है बस गेंद को मारना गेंद को मारना गेंद को मारना और वो उसे ऐसे मारते हैं जैसे कोई नहीं मार सकता अब वो एक भारत रत्न है हाया ना यह बस समर्पन है आप उनसे अकेले में बात करके देखिए आप गेंद के बारे में बात कीजिए वो उसके प्रती इतने समर्पित है ठीक है? वो उनका धर्म है वो उनकी पवित्री चीज है वो उनके लिए सब कुछ है उस गेंद को मारना अपना सारा जीवन वो एक मामूली से काम में लगा देते हैं गेंद को मारने में क्या ये एक बड़ी चीज है? लेकिन गेंद को मारना जबरदस समर्पन के कारण देखे कि क्या हो जाता है जबरदस चीजे होती है, है न? तो सवाल ये नहीं है कि आप क्या करना चाहते हैं सवाल सिर्फ ये है कि क्या आप इसके प्रती समर्पित हो सकते हैं आप यूँ सोचें अगर आज मैं अपना जीवन लगाता हूँ तो अगले पचीस साल क्या मैं उसके प्रती समर्पित रह सकता हूँ जो मैं अभी कर रहा हूँ क्या ये मेरे लिए महतोपून होगा, क्या मैं संतुष्ट महसूस करूँगा अगर मैं पीछे मुड़कर देखूं कि मैंने क्या किया है, कुछ भी आप जो चाहे वो कीजे, बस उसे अच्छी तरह कीजे, ये महतोपून है, और कुछ भी ऐसा मत कीजे जिसे लेकर कल आपको श उसके लिए शर्मिंदा नहीं है, जो आपने किया है, इतना आपको अपने जीवन में जरूर करना चाहिए, अगर ये एक चीज आप छोड़ देते हैं, तो आप एक बहुत मामूली जीवन जियेंगे, आपके पास भले ही सब कुछ हो, लेकिन आपके पास कुछ भी नहीं हो झाल